एवरीवन, I hope आप लोग सब ठीक से होंगे। तो जैसे कि आपको पता है, मैंने इस चैनल पे थोड़े टाइम से वीडियोस डालने स्टार्ट किए हैं और मैंने जो हमारी ट्वेल्थ क्लास की पॉलिटिकल साइंस है उसकी जो उसका जो PART-1 है यानी द कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स, उसका जो चैप्टर 1 है द कोल्ड वॉर इरा, वो मैंने कंप्लीट करा दिया है। अगर आपको वो देखना है तो आप प्लीज़ जाके मेरा जो, मेरी जो ये चैनल है वहाँ पे आप जाके देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट मैंने दे के रखी है, तो आप उसे प्लीज़ चेक कर लीजिएगा। अगर आपको उससे वो पढ़ने, अगर वो पढ़ना होगा वो भी आप पढ़ सकते हैं। तो आज जो हमारा जो ये नया मैं, मैं, मैं नई मतलब नया सब्जेक्ट स्टार्ट कर रही हूँ, यानी नई बुक जो है हमारी दूसरी जो है, जो ह्यूमैनिटीज़ या आर्ट्स के बच्चों की है, यानी एजुकेशन। तो इसमें मैं एजुकेशन के बारे में आपको, एजुकेशन जो है हमारी ट्वेल्थ क्लास की वो मैं पढ़ाऊँगी, जो कि जेके बोस वालों की तरफ से प्रेस्क्राइब करी गई है। तो मैं आपको ये पढ़ाऊँगी, इसका पहला चैप्टर पढ़ाऊँगी जो कि है करिकुलम। तो जैसे कि अगर आपने सिलेबस अपना चेक किया होगा तो आपको पता होगा कि जो हमारा पहला चैप्टर है इसका वो है करिकुलम। तो इस चैप्टर जो ये वीडियो है मेरी, इसमें मैं करिकुलम की आपको आ, आ, ये बताऊंगी, डेफिनेशन बताऊंगी और करिकुलम के बारे में मैं आपको बताऊंगी। ओके, तो सबसे पहले करिकुलम होता क्या है, ठीक है, meaning of curriculum. The word curriculum comes from the Latin word currere, which means torn. Thus, curriculum means a runway or course to be run by the student for achieving the aims and objectives of education. ठीक है, करिकुलम एक वर्ड, जो ये वर्ड करिकुलम है ये एक लैटिन लैंग्वेज जो है वहाँ से उसका कुरेरे वर्ड एक था वहाँ से लिया गया है, उसका निकाला है करिकुलम। ठीक है, यानी इसका एटोमोलॉजिकल मीनिंग इसका ये है। ठीक है, ये लैटिन लैंग्वेज से लैटिन के एक वर्ड से जो कि कुरेरे है वहाँ से निकाला गया है करिकुलम। ठीक है, जिसका मतलब है टॉन या जो एक रनवे या कोर्स जो कि बच्चा अपना जो वो एजुकेशन जिसके ऊपर एजुकेशन जो वो अचीव करना चाहता है ना, उसका एजुकेशन हम क्यों अचीव करना चाहते हैं, कोई होता है ना कुछ हमें नॉलेज चाहिए होती है, तो ये हमें उसके लिए रास्ता बताता है। ठीक है, करिकुलम हमें बताता है कि आपको क्या करना है और कैसे करना है। ठीक है, ये उसके लिए एक रास्ता बनाता है। ठीक है, एजुकेशन को जो हमारा एम है या ऑब्जेक्टिव है उसको अचीव करने के लिए ये एक हमारे लिए रास्ता बनाता है। Okay, Uh, the second one is a totality of experiences that a child gains through various activities organized in the school which results in the development of personality of the learner. तो जो भी एक्टिविटीज़ हमारे स्कूल में कराई जाती हैं ना, चाहे वो गेम्स हो, चाहे वो स्कूल में जो क्लासेस में हमें पढ़ाते हैं, चाहे वो डिबेट्स वगैरह हमारा स्कूल जो ऑर्गेनाइज़ करता है वो हो, चाहे वो क्विज़ेस हो, जो भी या मॉर्निंग असेंबली हो, स्कूल के अंदर जो भी एक्टिविटीज़ हमारे स्कूल जो भी हमारी कराता है ना, उस सबको हम बोलते हैं करिकुलम, ठीक है। इसके अंदर सारा आता है, ओके। टोटलिटी मतलब सब कुछ, जो भी एक्सपीरियंसेस हमारे एक चाइल्ड को जो स्कूल कराता है ना एक्टिविटीज़ के थ्रू अलग अलग, उन सबको हम करिकुलम बोलते हैं, okay. Curriculum is complete school और टोटल स्कूल एनवायरनमेंट। तो करिकुलम एक स्कूल का जितना भी एनवायरनमेंट है ना, स्कूल में जो जो होता है वो सारा, उस सबको हम क्या बोलते हैं, करिकुलम। अब second one is importance of curriculum. Curriculum क्यों चाहिए हमें, है ना? करिकुलम कोई वजह तो होगी ना जिसके लिए हमें करिकुलम चाहिए। तो करिकुलम हमें इसलिए चाहिए क्योंकि सबसे पहले अचीवमेंट ऑफ नॉलेज। तो सबसे पहले नॉलेज अगर हमें चाहिए, हमें पता होना चाहिए ना हमें नॉलेज, क्या नॉलेज चाहिए, क्यों चाहिए, किस तरीके से चाहिए, वो क्या बताता है हमें, करिकुलम बताता है, ठीक है। करिकुलम हमें अलग अलग बताता है कि किस, जैसे सब्जेक्ट्स अलग अलग रखे हैं हमारे स्कूल, मतलब जो हमारी एजुकेशनल एजुकेशनल सिस्टम है ना, जो हमारे एजुकेशन का, तो उसमें अलग अलग सब्जेक्ट्स रखे गए हैं ताकि बच्चे को पता चले कि किस सब्जेक्ट में क्या है और उसका इंटरेस्ट कहाँ पे है, है ना। तो इसीलिए क्या मतलब जो नॉलेज हमें चाहिए, ये नॉलेज के लिए एक रास्ता बनाता है करिकुलम, ठीक है। सेकंड is fixing limits. देखिए नॉलेज, आपने सुना होगा कि नॉलेज, ये आपने एक सुनी होगी बात कि नॉलेज कहीं पे ख़त्म नहीं हो सकती। आप जितना नॉलेज ढूंढोगे ना, नॉलेज आपको उतनी ज़्यादा मिलती जाएगी। तो नॉलेज रुकने वाला प्रोसेस नहीं है, तो नॉलेज कभी भी स्टॉप स्टॉप नहीं हो सकती है, है ना। तो इसीलिए ये क्या करते हैं, तो उसके लिए क्या हमें एक फिक्सिंग, मतलब एक फिक्स सॉरी फिक्स लिमिट चाहिए, मतलब जो हमें बताएगी कि मतलब इतनी हमें चाहिए नॉलेज। मतलब ये बताता है कि कौन सा सब्जेक्ट आपको लेना है, कहाँ पे मतलब कितना पढ़ना है उसमें, या कौन कौन सा, या जैसे हमारे लिए सिलेबस बनाया गया है। मैं एग्जांपल आपको देती हूँ सिलेबस की, जो हमारा सिलेबस है इसमें दस चैप्टर्स रखे गए हैं, तो इससे आगे भी तो रख सकते थे ये लोग, इन्होंने क्यों नहीं रखे? इन्होंने बताया, इन्होंने सोचा होगा कि बच्चा कितना कवर करेगा, मतलब इतना इतना सारा सिलेबस अब हम रखेंगे तो बच्चे को कवर भी तो करना है, इतना सारा सिलेबस वो मत कर पाएगा एक साल में, तो उसके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। इसीलिए मतलब ये फिक्स फिक्स करते हैं लिमिट्स को, मतलब रखते हैं कि कितना चाहिए एक बच्चे को, कितनी नॉलेज की ज़रूरत है और किस स्टेज पे, अगर वो छोटा बच्चा उसको क्या चाहिए, कि क्या कौन कौन सी नॉलेज चाहिए, किसके रिलेटेड नॉलेज चाहिए, वो कहाँ पे कौन डिसाइड करता है, वो हमारा करिकुलम डिसाइड करता है। Third one is selection of suitable teachers. तो तीसरा है हमारा सिलेक्ट, मतलब जो सब्जेक्ट होगा ना उसी के रिलेटेड जो टीचर होगा ना, जो टीचर वो सब्जेक्ट पढ़ाता होगा उसी टीचर को ये क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे बच्चों को पढ़ाने के लिए, है ना। तो ये भी कौन डिसाइड करता है, हमारा करिकुलम। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले जैसे कि आपको पता होगा सारे एक टीचर जो होता था वो सारे सब्जेक्ट्स उसको पढ़ाने होते थे। बट अभी नया चेंज आ गया है हमारे एजुकेशनल सिस्टम में कि एक टीचर को किसी एक सब्जेक्ट में मास्टर्स करना होता है और फिर वो उसी सब्जेक्ट को पढ़ाता है, है ना। तो इसी तरह ये क्या कौन डिसाइड करता है, करिकुलम के अंदर ये सारा डिसाइड हो जाता है। Third fourth one is selection of suitable methods. अलग अलग मेथड्स, करिकुलम हमारे लिए अलग अलग मेथड्स मतलब जैसे अलग अलग किस्म के मेथड्स ढूंढता है ना जिससे बच्चे को पढ़ाएँगे, मतलब चेंजेस लाता है। अगर एक मेथड से काम नहीं चल रहा है, बच्चे को समझ नहीं आ रहा है, दूसरी मेथड लाएँगे, तीसरी मेथड लाएँगे, है ना। ये सारा कौन डिसाइड करता है, किसके अंदर डिसाइड होता है, करिकुलम के अंदर। आ, उसके बाद है डेवलपमेंट ऑफ सिटीजनशिप। जो सिटीजनशिप मतलब एक कंट्री के रिलेटेड, मतलब जो एक कंट्री में हम रहते हैं उसका सिटीज़न आपको पता है ना क्या होता है, जो एक कंट्री का रहने वाला होता है उसको वो उस कंट्री का सिटीज़न हो गया, ठीक है। तो उस अगर हम एक कंट्री में रहते हैं तो उसके लिए वो प्यार होना अपनी कंट्री के लिए, वो इज़्ज़त रखना, वो सारा कौन दिखाता है हमें, करिकुलम सिखाता है, ठीक है। यानी करिकुलम में ऐसे हमारे सब्जेक्ट्स होते हैं, ऐसे जैसे हम पॉलिटिकल साइंस पढ़ते हैं या सोशोलॉजी में भी कहीं पे ऐसे सब्जेक्ट मतलब ऐसे टॉपिक्स होते हैं जहाँ से हम लगभग सारे जितने भी हमारे सब्जेक्ट्स हैं ना, इन सब में कहीं ना कहीं पे हमारे कंट्री के रिलेटेड कुछ ना कुछ होता ही है, सिटीजनशिप के रिलेटेड कुछ ना कुछ होता ही है, जिससे हमारी क्या नॉलेज बढ़ती है या डेवलपमेंट होता है सिटीजनशिप का, सिटीजनशिप क्वालिटी का। उसके बाद है डेवलपमेंट ऑफ डेमोक्रेटिक वैल्यूज़, हमारे अंदर डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ आते हैं, ठीक है। डेवलपमेंट ऑफ करेक्टर, हमारा करेक्टर बढ़ता है यानी अच्छा बनता है, हम नई नई चीज़ें सीखते हैं, हम बड़े जो बड़े बड़े लोग ग्रेट ग्रेट पर्सनालिटीज़ जो आ चुकी हैं उनके मतलब उनके बारे में हमारे करिकुलम में होता है, तो हम वो जब पढ़ते हैं हम उनसे इंस्पायर हो जाते हैं, हम बोलते हैं हम भी इनकी तरह बनेंगे, हम भी जैसे हमारे शेखुल आलम थे उनके बहुत सारे टॉपिक्स हैं, फिफ्थ क्लास में हैं, सिक्स क्लास में हैं, या लल दिद हैं, उनके बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो हम देखते हैं, जब पढ़ते हैं हम बोलते हैं कि वो हम हमें क्या सिखाते हैं, वो हमें विजडम दिखाते, विजडम, ट्रूथफुलनेस, ये सारी क्वालिटीज़ दिखा सिखाते हैं ना, तो हम मतलब इंस्पायर हो जाते हैं उन सबसे। तो सारा किस में हम सीखते हैं, करिकुलम के थ्रू सीखते हैं ना, तो वही। उसके बाद डेवलपमेंट ऑफ पर्सनैलिटी, ये हमारी जो ओवरऑल ओवरऑल पर्सनैलिटी है ना एक बच्चे की, उसको डेवलप करता है। उसके बाद ऑर्गेनाइजेशन ऑफ।